विल गाईज आज की रात प्रभाश शायद ही सोय होंगे क्योंकि बहुबली के बाद लगातार फ्लॉफ फिल्मों की लाइन लगाने वाले प्रभाश की मच अवेटेड फिल्म सलार का टीजर लॉंच होना था वो भी तड़के सुरे 5 बजे जो की रिलीज भी हुआ पर उसके बाद क्या हुआ फटबर बात करेंगे इस वीडियो में वेल आईनो आप सभी प्रभाश के फैन हैं बट मुझे टीजर की शुरुआत में फट से स्क्रीन पर बांध लिया टीनू अनन सर ने जिनके डायलोग से एक बात क्लियर हुई कि वो प्रभाश के प्रवक्ता है इनू के आसपास जुंड में कुछ लोग दिखाय जाते हैं जो कि अफरीकन प्रजाती के मालूम होते हैं कुछ अंडियन गाडिया भी है और बेहत ही अपडेटेड बंदू के जिनसे ये क्लियरली समझ आ गया कि सलार केज़ेफ फ्रेंचाईज यूनिवर्स की मूवी तो है लेकिन इसमें हतियार केज़ेफ से काफी आधुनिक है लेकिन भाई हतियार की मा का साकी ना का येनू आनन सर अफ्रीकन जहापडी से एक डायलोग बोलते हैं और बस फिर एंट्री होती है सलार की जहां साइड फेस और मुक्ये के साथ प्रभास की एंट्री दिखाई जाती है जिसके साथ तड़का लगता है केजिएफ की ही जैसे सस्पेंस और थीलर से बरे बैग्राउंड म्यूजिक का और तुरंथ हम सब के खड़े हो जाते हैं और जनता कुछ सोच पाती तब ही एक खतरनाक देशी लुक में प्रिथिवराज सर की एंट्री दिखाई जाती है जो एक संके देथ है कि मूवी मास्टरपीस हो सकती है और मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट जो आजकल OTT प्लेटफॉंस से बहुत देखने को मिलता है होंबाले फिम शायद सलार को भी केजिय फ्रेंचाईज के जैसे पार्ट्स में रिलीज करना चाहती है इसलिए क्लियरली टीजर में मेंशन है कि 28 सितंबर को वल्ड वाइड इसका पहला पार्ट रिलीज होगा जिसका नाम सीजफायर रखा गया है तो कुल मिलाकर अगर कंक्लूजन पे आएं तो टीजर बहतरीन है पर हाँ थोड़ा और प्रित्वी सरीया प्रभाश का लुक और सामने आतो तो जादा बेटर रहता बट शाइड डिरेक्टर चाहते थी कि टीजर को प्याज की परत के ही जैसा कॉंप्लिकेटेड रखा जाए इसलिए बस थोड़ा सा मदारी का खेल दिखा कर असली सरकस को छुपा लिया गया आई विश और ओप की जैसे केजिएफ का सुबह चार बजे रिलीज किया गया पहला शो हाउस फुल गया था सिमिलरली सलार का टीजर एंड फिल्म भी वैसे ही काम करे तो आपकी इस फिल्म वीडियो या टीजर पर क्या राय है कॉमेंट में बताकर वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब करके इस चैनल का सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन आइकन हीट करना मत भूलना